दिली में 28 मई को मिलेगा देश को पहला हाई टेक संसद भवन 28 मई को पियम मोदी करेंगे नई संसद भवन का उद्धाचन सुबह 7.30 बजे से होगा हवन और पूजन नई संसद भवन में हवन और पूजन होगा पियम मोदी और लोकसभाई स्पीकर पूजन में मौजूद रहेंगे 28 मई को नई संसद भवन का उद्धाचन होगा मोदी सरकार के कई मंत्री भी इस पूजन में शामिल होगे सुबह 8.30 बजे किया जाएगा सेंगोल स्थापित कारेक्रा में पढ़ा जाएगा राश्च पती का संदेश 75 रुपए का सिक्का भी पियम नरेंद्र मोदी करेंगे चारी सिक्के के बाई तरफ नई संसद भवन का होगा चित्र 28 मई को नई संसद भवन का उद्धाटन किया जाएगा सिक्के में 50 फीसदी चांदी, 40 फीसदी तामबा, 5 फीसदी निकल, 5 फीसदी तयार किया गया सिक्के का छेत्रपल 44 मिलिमीटर और आकरिती कोलाकार होगी 28 मई को मिलेगा देश को पहला हाई टेक संसद भवन 28 मई को पियमोदी करेंगे नई संसद भवन का उद्धाटन सुब़ साड़े साथ बजे से होगा हवन और पूजन नई संसद भवन में हवन और पूजन होगा पियमोदी और लोकसभाई स्पीकर पूजा में मौजूद रहेंगे ज़्यादा जानकारी के लिए इस खबर पे हमारे साथ सवादाता विवेक जुड़ेंगे विवेक कल 28 मई को नई संसद भवन का उद्धाटन किया जाएगा पूजा और हवन के साथ पूजा और हवन के साथ पूजा में संबनित होंगे और मुझी सवाई मंत्री भी इस पूजा में सामी लोगसभाई स्पीकर के आफ सीन के पास साथित किया जाएगा इसके बाद 12 बजे काईकर में राश्पटी का संदेज पढ़ा जाएगा साकाइदा आजादी के अमित महसो और नए संसद भावन मिलने के उपलक्ष में 75 रुपए का सिक्का वितमान ताले की तरफ से जारी किया जाएगा जिसे परदाम मंत्री नेंद मोदी आज के दिन चारी करेंगे और सिक्टी की खास्चत्य है कि यह सिक्का वोलाकार है और चववाली मिलिमीटर इसका छत्रपल बताये गया है सिक्के के डाई तरफ नई संसर्ट भवन की आजक्रती होकेरी गई है और सिक्के पर एक तरफ देवनागरी बहता में भारत और दूसरी तरफ इंग्लिस में इंडिया अंकित किया गया हुआ है अगर बात करें तो ये सिक्का 75 रुपे कर जिस सिक्क्य की बात करें तो वो 50, 30, 40 सिसी सामे से 5 पिज़ी निकल और 5 पिज़ी जिंग से मिलकर बना हुआ है सिक्क्य की अगर छेस्पल की बात करें तो 40 mm और इसकी आकिर्टी जो है वो गुराकार होने वाली है तो इसे पूरे आयजन को भवे बनाने के लिए चेंदी सरकार पूरी तैयारी के साथ जुट गई है तमाम जानकारी के लिए बहुत बद्धेनवाद आपका विवेक यूपी सरकार ने की 700 अधेवक्ताओं की तैनाती इलाबाद हाई कोट और लखनो बेंच में सरकार का पक्ष रखने के लिए तैनाती की गई है 700 अधेवक्ताओं की यूपी सरकार के विभन मामनों भी पक्ष रखेंगे 500 विधी परामर्शी यूपी सरकार के वितव भगने की 700 नए अधेवक्ताओं की सुची जारी लावडू स्पीकर पर सियम योगी का हंटर खबलक नौ से है लावडू स्पीकर की संख्या और आवाज कोले कर चलाया जाएगा भ्यान गई इलाकों में धर्मे स्थलों पर लगे लावडू स्पीकर की पुलिश जांच करेगी जादा जानकारी के लिए इस खबर पर हमारे साथ समधाता विवांश रूड़ेंगे विवांश लावडू स्पीकर पर सियम योगी ने एक बार फिर से एक्शन दिखाया है और अब पुलिस जांच करेगी इसको लेकर जे विल्कुल लंदनी आपको बता दे हैं कि धार्मी का स्थलों पिलावड स्पीकर के प्रयोग को लेकर सुबे के मुख्यमंद्वी योगी अजितनाद एक बार फिर सक्त होते हुए नजर आए हैं बात कर निकाय चुनाओ और साथी साथ मुख्यमंद्वी योगी अजितन पहुंचे तो उनकी तब से एक लेटर जारी किया गया और अब समय को निर्देश दिया गया कि जहां भी लाड़ स्पीकर का प्रयोंग दिया जा रहा है उसे वापसी वापास से उतारने का निर्देश दिया और साथी साथ अपसरों की तीम लखनव के अलग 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 को प्रयों में जाकर खासकर मिस्टी तापादी और तमाम चेत्रों की जगोब जाकर लाड़ स्पीकर उतारने को लेकर अव्यान चला रहे हैं आपको बता दे कि साफ तौर से मुख्यमंत्री ये आदेश दूसरी बार दे रहे हैं पूंग में भी उनके त्वारा लाड़ स्प लाड़ स्पीकर की जो लाड़ स्पीकर से तमाम में जोगों पर भानी पर दूसन होता है जिसे वोग लगेगी तमाम शानकारिक लिए बहुत बहुत है अब कर वांशु लग्णों में UPSTF को बड़ी सफलता मिली है खबल लग्णों से सामन्यारे जहां पर UPSTF को बड़ी गिरफतार कर लिया गया है अभी मन्यू शुकला पर कई मुख़ में दर्ज है UPSTF को बड़ी सफलता मिली है इनामी वांशुत अभीयुक्त को गिरफतार कर लिया है UPSTF ने अभी मन्यू शुकला पर कई मुख़ में दर्ज है मेरट में चौधरी चरर सिंग विश्व विद्याले में हंगामा हुआ है श्यपत ग्रहर समारों में जम कर बवाल हुआ है वन्दी मात्रम गानी पर खड़े ना होनी के बाद जंग जम कर हंगामा क्या है AIM और भाजबाप पार्शुद आपस में भीड़े खबर मेरट से सामने आ रही है मामले को पढ़ता देख भारी पुलिस बल मौके पर हुई तैना बड़ी खबर मेरट से है हंगामे की भेड़ चड़ा मेयर का शपत ग्रहर समारों चौदरी चरर सिंग विश्व विश्व द्याले में हंगामा हुआ है खबर मेरट से है शपत ग्रहर समारों में जमकर बवाल हुआ है शादा जानकारी के इस खबर में हमारे साथ समधाता राजन जुड़ेंगे राजन शपत ग्रहर समारों में जमकर बवाल हुआ है क्या कुछ अदिक जानकारी इसको लेकर मेर और मेरेत के 90 वाड़ों के पार्षदों के शपत गिरियर समारूता,ools मुक्ष्षिती के तौर पर मिरंदर कश्य पोलते वहीं जब राष्टे गी scholarship ने से पोले गीत ऑन्हेरक जीशिका हुए और वो सीट से नहीं खड़े हुए तो जिस राष्टे में रहते हैं उस राष्टे गीत का जो इन्होंने अपमान किया है इसको लेकर भारते जंता पार्टी के पार्षदों ने माईन के जो पार्षद के उनके साथ में हाता पाई करी इस तरीके की बात जो है ख़बर फैली है और महीं इस मामले को देखते हुए भारिक पुलिसवल शौदरी चन सिंग विश्विद्यानले में पहुचो और मामले को किसी तरीके से सांथ कराया महीं अधिकारियों को कहना है कि जो भी इसमें गल्टी पाई जाएगी जिसके विविरूत उसके खिलाव कानोनी कारवाई की जाएगी तो महीं जो मेर है जो मेरट की कमिशनर है गल्सटे कि गए उसके खिलाव तो पनी तरीके से कारवाई करेगी महीं ऊधिएति कारोशन की बंदे मातरम जिस राश्टे में एकर जिस राश्टे घीट का अपमान किया जाएगा उसके खिलाव सभी शनवेश्यकर के न को जोलीघए ना Wrap-णार बास इस्च्शन की के Арnda स से आपको बता दे जोती अवस्थी के कई वीडियो पहले भी हो चुके है वाइरल यात्रियों के साथ भी मारपीड के कई वीडियो इंटरनेट पर वाइरल हुए थे जोती अवस्थी को निलंबित कर दिया गया प्रधान प्रभंदक अशोक कुमार ने जोती अवस्थी के उपर कारिवाई की है आरोपों पर दोशी पायचाने पर जोती अवस्थी के उपर गिरीगाज आलमबाग बस स्ट्रेशन के केंद्र प्रभारी जोत्य अवस्थी को निलम्बित कर दिया गया जोत्य अवस्थी के कई वीजियो पहले भी हो चुके हैं वाइरल यात्रियों के साथ भी मारपीट के कई वीजियो वाइरल हुए थे प्रधान प्रबंधक अशोक कुमा ने जोत्य अवस्थी के उपर कारिवाई की है आरोपो पर दोशी पाइचाने पर जोत्य अवस्थी के उपर गिरी गाज जसके बाद उनको निलम्बित कर दिया गया खबल अखनव से है आलंबाग बस स्ट्रेशन के केंद्र प्रभारी जोत्य अवस्थी को निलम्बित कर दिया गया जोत्य अवस्थी के कई वीडियो भी शोशल मेडिया पर तेजी से वारल हो चुके थी जादा जानकारी के लिए इस खबर पर हमारे साथ समाधाता मुहमध ओवेस चुडएंगे मुहमध ओवेस देखे लगातार जुस तरीके से इंटरनेट पर उनके वीडियो वारल हो रहे थे जोत्य अवस्थी को अब निलम्बित कर दिया गया है वीडियो लगातार वारल हो रहे थे जिसको लेकर इनको पर कड़ी कारवाई की गई है कारवाई में इनको जो है निलम्बित कर दिया गया है जी तमाम शांकारी के लिए बहुत बहुत धन्य बाद आपका संदिक धालत में लापता हुए सिपाही का नहीं चल सका पता खबल लखनव से है साल 2021 में संदिक परिसितियों में लापता हुआ सिपाही शेलिंद्र यादो पैश्रोणी पुलिस अधिकारियों समित मुख्यमंत्री से लगाई थी गुहार दरदर भटकने को मजबूर हुआ पूरा परिवार कि यूटी पर तैनाते के दौरान संदित खालत में हुआ था लापता यूपी में लाउड स्पीकर को लेकर सीम की चेतावनी खबर बुलंद शेहर से है अधिकारियों को सीम की चेतावनी के बाद बुलंद शेहर में कारेवाई की गई बुलंद शेहर पुलस ने 20 प्रदूशर फैला रहे लोगों पर कारेवाई की है 20 सिस्टम लगा कर प्रदूशर फैला रहे लोगों पर दरज हुई FIR बहासू थाना शेत्र गाम इमानकों के वीप्रीत लगे थे लाउड स्पेकर फरीदाबाद में एंटी करप्शन ब्यूरो की बड़ी कारेवाई एंटी करप्शन ब्यूरो के डीएसपी मीना ने बड़ी कारेवाई की है खबर फरीदाबाद से है टेक्शेशन देपार्टमेंट के इंस्पेक्टर और डाटा एंट्री ओपरेटर के रफ्तार कर लिए गये है सेक्टर पश्वन के रहने वाले परविंदर सिंग पर शिकायत पर कारिवाई की गई जी एस्टी नंबर कैंसिल ना करने की एवश में मांग रहे थे रुपए बड़ी ख़वर फरीदाबास से है दोनों ने मिलकर पिडित के फर्म पर भी जाकर चेकिंग की थी डाटा एंट्री ओपरेटर को रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा गया था पंद्रहहजार के रिश्वत लेते हुए ऑपरेटर के रफडार कानपूर में चोरों ने मंदर में क्या हाथ साफ चान्दी के मुक्र समित पूजा के बरतन घंटा किया चोरी मंदर में लगे सोलर पैनल की बैटरी पैनल भी ले गए चौर बिठोटानाशेत के अंतरगत विर्तियान गाउं का ये पूरा मामला बताया जा रहा है आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस